अलो फ्रेंड्स वेल्कम टू फूड़ी कुगिंग रेस्पी आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं मीठी और टेस्टी रेस्पी यह खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी है बनाने में भी असान है और बिल्कुल जटपड बनकर तयार हो जाती है सिर्फ 15 मिनट में यह रेस्पी में ली है सुजी और मैदे की यह मिक्स उइमिया है को कि इसे मेंने एक बड़ा चमच देजी घी डालकर इसे भूना है देखिए सेविया भून चुकी है इसके अंदर में डाल दिए एक गलास पानी इस ते ज्यादा पानी हमें इसके अंदर अड़ नहीं करना अदर वाई स हमारी सेमिय काफी गल जाएंगी और रैस्पी हमारी सारी खराब हो जाएगी अब इसी के साथ में डाल दी हैं दो हरी इलाइची फ्लेवर के लिए साथी में डाल रही हूं इसकी अंदर आधी कटोरी चीनी मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकती हैं कम या जादा इसे हलका साहम हिला कर 15 मिनट के लिए धक कर पकाएंगे गैस की फ्लेम को मैंने बिल्कुल मीडियम टू लो ही रखा था देखिए 15 मिनट के बाद हमारी सेविया बन चुकी है देखिए काफी अच्छी कहली खिली हमारी सेविया बनकर रेडी है इसके साथ मैंने डाल दिया इक बड़ा चमच मेंने नारिल का बुरा डाला है जिसे हम coconut का वो जो बुरादा होता है न वो आप इसे घर में भी बना सकते हैं अब हम इसे प्लेट में अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीस लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई कर दो आपको प्लेट में अवादा में आपको प्लेट में अपको प्लेट में अपको वीडियो हैं झाल